हलो दोस्तों, दोस्तों इस वीडियो में हम Finance Sector को Technical Analysis करने वाले हैं तो हम आज के हमारे Angel One के WebPage के ओपर और ये वीडियो हमारे Education के Purpose से और Knowledge के Purpose से होने वाली है अब Angel One के WebPage प्याने के साथ ही दोस्तों यहाँ पर उपर आपके साइड में बहुत सारे Option आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे तो यहाँ पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे एक और पेज उपन होगा, इस पर हम सभी सेक्टर के नाम देखने को मिल जाएंगे तो यह जो Finance Sector है ना, इस पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे ठीक है तो Finance Sector में जितने भी Stock List है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी की List आज चुकी है, ठीक है आप यहाँ पर देख सकते हैं उनका क्या कर सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं analysis करने के लिए ठीक है अब मान लीजे मुझे इस stock को analysis करना है तो मैं इस पर click करूँगा ठीक है तो आप देख सकते हैं यह stock आ चुका है अब इस stock को दोस्तों आप बढ़िया तरीके से analysis कर सकते हैं इस stock को आप बढ़िया तरीके से यहां से search भी कर सकते हैं वे संपर फर्स नमबर पर आज चुका है स्टॉक इस पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे वाइश cuma यह पर उसका जो शाट s'e open हो चुका है अब देखिए यहाँ पर आपकšके कर कर सकते हैं तो यहां से हम बढ़िया तरीके से एक horizontal line का उप्योग करेंगे और सबसे पहले हम आप लोगों को यहां पर एक important level दिखाएंगे जो है दोस्तो 125 रुपे का आप देख सकते हैं यहां से कितने important level हमें देखने को मिल रहा हैं ठीक है मतलब यह 125 25 का level जब तक स्टॉक का break नहीं होगा ना जब तक के comfort zone में नहीं जाएगा नीचे के side में दोस्तो यह जो 122 का level यह support का काम करते में देखने को मिलने वाले हैं ठीक है तो हमने यह stock को analysis कर लिया और analysis दो तो खाली education के purpose से क्या है हम माले जी position लेना है तो आपने euro को यहाँ पर लाइए देखिए हमें buy का और sale का option दिख रहा है buy करना यह sale तो हमें buy करना है चलो buy पर click करेंगे तो हमें कितने lot मतलब कितनी quantity यह buy करना है तो माले जीए 500 quantity buy करना है ठीक है तो आप देख सकते हैं दोस्तों यह जो 500 quantity है इस price से ठीक है कितने क्या यह पता चल रहा है साथ ही में place barter पर click करेंगे order submit हो जाएगा और हमारा जो profit और loss है यह ओपर हमें portfolio पर देखने को मिलेगा बहुत easy दोस्तों angel one के है patch को use करना उसके साथ यह अगर आप angel one का mobile application use कर रहे हैं तो वहाँ पर भी आप लोगों के लिए बहुत शांदार feature लेकर आया है angel one है जैसके दोस्तों आप left end side पर देख सकते हैं आपको हमारा जो mobile screen है वो देखने को उपन होगा ठीक है इस page पर हमें सारी सुभी दा देखने को मिलने वाली है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर देखने को मिल जाएगा nifty bank nifty profit loss यहां से देख लो ठीक है जो भी time frame लगाना यहां से लगा लो अब आप देख सकते हैं वो stock हमें first number पर देखने को मिल रहा है इस पर हम दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस टोक का चार्ट ओपन हो गया चार्ट को हम बड़ी हो यहां से analysis कर लेंगे ठीक है फिर उसके साथ ही यहां से आप देख सकते हैं दोस्तों indicator लगाने का option अरहते हैं यहां से indicator लगा लो हो जाएगा और दोस्तों हमारा जैसे ही सम्मिट होगा हमारा जो profit और loss है मैं आप देखने को मिलेगा लिंक आपको नीचे discussion मिल जाएगा वहाँ से जाके एंजल्वन का dmit account उपन करो इंस्टारेट को यूज़ करो अटापट से हमारे वीडियो को लाइक करो चैनल को सस्क्राइब करो तो थैंक यू दोस्तों